मेरा परदादा दादा कोई भी पॉलिटिक्स में नहीं है ऐसे मेरे एक सोशल वरकर को और एक सोशल इशुई पर फाइट करने वाले को जेडियू पार्टी जनतादल इनेटेड जनातादल संयुक्त पार्टी ने मेरे को धूंड के टिगेट दिये सो है मैं बहुत खुशी पार्टी है इसलिए मुझे धूंड के टिगेट दिये सो है मैं बहुत आबारी हूं उनको शुकर गुजारा करता हूं जेडियू पार्टी को और कलबुरी की नौर्थ लोगों को भी मैं शुगर गुजाराइश करता हूं कि आपका ओट डाल के शरन एटी मुझे बहुत से बहुत मार्जिन से जितके आने का आशिर्वात करना इस वीडियो प्रेजेंट बाकर्स पब्लिक स्कूल गुलबर्गा यॉर किट्स दिजर्व बेस्ट एडूकेशन इंटर अंगेजिंग अक्तिविटी इस हॉनिस्टिक टीचिंग और ननिंग 2023 admission are in progress nursery to grade 9 address behind KNZ garden function hall ring road सबी कलबूर्गी का नागरिक को मेरा शरनाइटी का नमस्कार और सलाम आज के दिन बहुत खुशी का दिन है कि कलबूर्गी में एक मैं एक लड़का हो 35 एज का मेरा कुछ political background नहीं है मेरा माबाप कुछ politics में नहीं मेरा परदादा दादा कोई भी politics में नहीं है ऐसे मेरे एक social worker को और एक social issue में fight करने वाले को जेडियू पार्टी जनतादड इनेटेड जनतादड सयुक्त पार्टी ने मेरे को धून के ticket दिये स्व है मैं भहुत खुशी हूँ कि एक यूद को टिगिट दिये और यूद का एंपवर करना चाहिए जेडियू और जेडियू के हमारा state president स्री महिमा पतल जी को मैं दन्यवाद बोलना चाहता हूं कि महिमा पतल जी का एक सोच है कि ऑर्गेनिक पॉलिक्स करना बोले तो आजकल पॉलिक्स सिर्फ पैसा पैसा करप्शन और घोटाला का चल रहा हमारा स्टेट प्रेजडेंट जेडियू का महिमा पटल जी का सोच क्या है बोले तो और गनिक पॉलिक्स बोले तो बिना पैसे का पब्लिक से पब्लिक को इंसाफ दिलाने का पॉलिटिक्स कीजिए और सोशल वर्क करते करते पार्टी का एक टिगेट लेके आप पब्लिक के लिए कंटर्ट करके जीद को आउब आप में पब्लिक को आशिरवाद पूछता हूं शरण आईटी को जेडियों पार्टी से आप मेरा सिंबॉल तीर है आप मुझे एक मौका देखे यह बोड दालना और आपके हाथ में है महिमा पटल जी तो टिगेट दिये मेरे को और अभी मेरा सभी यूत भाईयों का खुश आरे और उनका मार्ग में हम चलींगे और पहले जेज पटल सर 95-99 करनाटक में सीम थे जनता परिवार से और रामकृष्ण हगडे सर भी सीम थे वैसे लीडर बनाने का पार्टी है जेडियों अभी सिद्रा में है ना उन्हों भी एक जमाने में जनता दल में थे और बम्मय पिता जी भी जनता दल में थे बसराज बम में भी जनता दल थे ऐसे जनता दल क्या है बोले तो लीडर बनाने का पार्टी है इसलिए मुझे धूंड के टिकेट दिये सो है मैं बहुत आबारी हूं उनको शुकर गुजाराय करता हूं जेडियों पार्टी को और कलबुर की नार्थ लोगं को भी में सुगार कुजाराय करता हूं